नमस्कार दोस्तों, मैं केसी साहू सर आज आपको बहुत ही सरल तरीके से बताने वाला हूँ कि आप लोग बलून कार को बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के माध्यम से अपलोड कैसे कर पाएंगे। जी हाँ, जब बच्चा जो है बलून कार बना लेता है और हम उसको अपलोड करते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसको आप अपने विद्यालय के किसी भी शिक्षक के मोबाइल से अपलोड कर सकते हैं। आपके विद्यालय में कोई भी क्लास का बच्चा, कक्षा पहले से लेकर बारहवीं तक का कोई भी बच्चा यदि बलून कार बनाता है तो उनको उनके फ़ोटो के साथ आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल में अपलोड करना होगा। सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, इसको अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से रजिस्टर्ड कर लेना है। इसके लिए आपके मोबाइल में चार अंकों का ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को जैसे ही आप यहाँ पर डालेंगे तो आपका मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन होगा, आपको क्या करना है, आपके विद्यालय के जिस बच्चे का आप बलून कार अपलोड करना चाहते हैं उनके नाम को यहाँ पर पहले रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे सिंपल सा मैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ। याद रखिए, यहाँ पर मैं केवल एक डेमो के रूप में बता रहा हूँ। आप लोग जिस क्लास के बच्चे का करेंगे उस क्लास को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे और जिस सेक्शन का होगा उसको सिलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद स्कूल का डाइस कोड डाल लेंगे। यहाँ पर स्कूल डाइस कोड डालने के बाद आपको सबमिट बटन को क्लिक करना है। याद रखिए, कई शिक्षक साथी का कमेंट आ रहा है कि सर बलून कार अपलोड करते समय सक्सेसफुली अपलोड नहीं हो रहा है, तो हम सक्सेसफुली अपलोड कैसे करें। तो इस वीडियो में मैं पूरा बताने वाला हूं कि अपलोड हम कैसे कर पाएंगे। ध्यान दीजिएगा, इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि आगे का जो प्रोसेस है वो जहां पर शिक्षक साथी कंफ्यूज हो रहे हैं कि यहाँ पर अपलोड नहीं हो पा रहा है, तो मैं पूरा प्रक्रिया समझाने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को पूरा देखेंगे ना, तभी आपको समझ आएगा कि बलून कार को हम अपलोड कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, हमने पूरा पंजीयन कर लिया है। हमने जिस बच्चे का भी पंजीयन किया होगा उसी बच्चे का हम क्या करेंगे, यहाँ पर बलून कार को उसको अपलोड करेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए, कई लोग बोल रहे हैं कि सर प्रोसेस नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे इंटरफेस दिखाई देंगे। इसमें लिखा है कमिंग सून लिखा हुआ है। इसका मतलब यह है, जैसे ही आप पंजीयन करते हैं और तुरंत आप यदि बलून कार को अपलोड करना चाहेंगे, है ना, तो तुरंत नहीं होता है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो जिस एप्लीकेशन से आपने अभी बच्चे का पंजीयन किया है वहां से आपको एक बार बाहर निकलना है, है ना, उस एप्लीकेशन से बाहर निकल जाना है, रिफ्रेश मारना है, है ना, अर्थात रिफ्रेश कर देंगे मोबाइल को। उसके बाद फिर से जब हम उस एप्लीकेशन को खोलेंगे तो हमें वहां पर ऑप्शन दिखाई देगा। कुछ देर बाद आप जब आप मोबाइल में उस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको इंटरफेस में दिखाई देगा बलून कार को अपलोड करने का। लेकिन यहाँ पर देखिए, अभी कहीं पर भी बलून कार अपलोड करने का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। जब हम लॉगिन किए हैं और इस मोबाइल को हमने क्या किया है, डायरेक्ट ओपन किया हुआ है, लेकिन चूंकि मैंने बहुत बार प्रैक्टिकल कर लिया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। जब ये आपने लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो दिखाई दे रहा है इनसे आपको बाहर जाना है। इसीलिए लिखा है कमिंग सून। देखिए कमिंग सून लिखा है, इसका मतलब इसका मतलब आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन से बाहर जाना है और थोड़ी देर बाद फिर से इसमें इंटर करना है। उसके बाद पुनः मैं इस एप्लीकेशन में इंटर कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर लाइफ ऐप लिखा हुआ है, इसको मैं पुनः क्लिक करता हूँ तो देखिए डायरेक्ट अब हमारे मोबाइल में इस प्रकार का इंटरफेस आ गया है। मतलब यहाँ पर देखिए थोड़ा अलग ही प्रकार का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। देखिए लाइफ ऐप लिखा हुआ है, जिस बच्चे का हमने नाम लिखा था वो भी लिखा लिखा हुआ है। अब नीचे में देखिए हर घर बलून कार लिखा हुआ है। पहले ये ऑप्शन आपको नहीं आ रहा था, अब जैसे ये ऑप्शन आएगा तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को आगे पूरा ध्यान से देखिए, यहाँ पर स्टार्ट को क्लिक करना है। जैसे ही स्टार्ट को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बलून कार और एक बच्चा बलून कार बनाते हुए और उनको उनमें हवा भरते हुए दिखाई दे रहा है। इसको हमें क्या करना होगा, ऊपर में देखिए स्वाइप टू नेक्स्ट, मतलब आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर देखिए स्वाइप टू नेक्स्ट लिखा हुआ है। इस स्वाइप टू नेक्स्ट लिखा हुआ उसको आपको क्या करना होगा, इधर स्लाइड करना होगा। ठीक है, आपको बगल में क्या करना होगा, स्लाइड करना है। देखिए हमने जैसे स्लाइड किया तो ये वाला ऑप्शन आ गया, फिर से हम स्लाइड करेंगे तो ये वाला ऑप्शन आया, फिर से हम स्लाइड करेंगे तो ये वाला ऑप्शन आएगा, और जब हम लास्ट में स्लाइड करते हैं तो ये वाला ऑप्शन आता है। और इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, देखो एक गुड़िया का फोटो छपा हुआ है, यहाँ पर लिखा है perform the activity to earn coin, मतलब यहाँ पर अर्न क्वाइन करने के लिए बोल रहा है अगर आप कोई एक्टिविटी करते हैं तो आपको एक रिवार्ड मिलेगा। लेकिन हमें चूंकि फोटो अपलोड करना है बलून कार वाला, तो यहाँ पर देखिए नीचे में लिखा है click a picture of balloon car and upload here. याद रखिए यहाँ पर अगर आप डायरेक्ट फोटो खींच लेते हैं पहले से और उसको अपलोड करने का प्रयास करते हैं तो वो अपलोड नहीं होगा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी बलून कार बनाया होगा उस बलून कार को पकड़े हुए उस बच्चे का फोटो डायरेक्ट खींचना होगा। ऐसे में क्या होगा, कई लोग जो है एक ही बलून कार को पहले से फोटो खींच लेंगे और अलग-अलग बच्चों के लिए अपलोड कर सकते हैं। इसलिए उस बलून कार का, उस बलून कार को पकड़े हुए उस बच्चे के माध्यम से डायरेक्ट फोटो खींचेंगे। यहाँ पर देखिए टैप टू अपलोड पिक्चर लिखते हैं ना, क्लिक करते हैं ना, जैसे इसको हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आता है take a photo, upload photo तो आ रहा है, अपलोड अ फोटो है ना, लेकिन उसमें लिखा हुआ है टेक अ फोटो। आपको टेक अ फोटो को क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर हम टेक अ फोटो को क्लिक करते हैं तो डायरेक्ट ये ऑप्शन आ जाएगा। अब इस ऑप्शन के माध्यम से हमें क्या करना है, एक बलून कार को, बलून कार जो हमने बनाया होगा उसका बच्चे का फोटो, बलून कार वाला बच्चे का फोटो हम क्या करेंगे एक साथ यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। तो मेरे पास यहाँ पर पहले से है तो मैं इसको खींच रहा हूँ क्योंकि मैं डेमो के रूप में बता रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर फोटो पहले से खींच रखा था मोबाइल में, इसको कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग ऐसा मत करिएगा। बच्चा जो है, जो भी मोबाइल, जो भी बलून कार बनाया होगा उसको पकड़े हुए फोटो खींच लेना है। ये डेमो के रूप में है इसलिए मैं ये वाला खींच रहा हूँ। ये देखिए जैसे आप खींचेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए अब यहाँ पर आपको ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर एड अ डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन लिख लेना है, बलून कार किस बच्चे के द्वारा, है ना, बलून कार किस बच्चे ने बनाया है उस बलून कार के बारे में आपको लिख लेना है। मैं यहाँ पर इंग्लिश में लिख रहा हूँ, आप लोग पूरा डिटेल में लिख लीजिएगा, है ना। यहाँ पर जो भी बच्चा बनाएगा, ठीक है, यहाँ पर आप लिख लीजिएगा जो भी चीज़ आप लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए सबमिट लिखा हुआ है, सबमिट को आप क्लिक कर लेंगे। जैसे ही सबमिट को आप क्लिक करेंगे तो ये उस बच्चे के नाम से सबमिट हो जाएगा बहुत ही आसानी से। तो ये देखिए सबमिट लिखा हुआ है और your activity is under review, you will be award soon, यहाँ पर लिखा हुआ है, रिव्यू में चला गया है। अब ये आपका कंप्लीट हो गया है। अब आप फिर से होम में आ सकते हैं। अब किसी दूसरे बच्चे का आ, Balloon car upload कर सकते हैं। निश्चित रूप से यह वीडियो बहुत उपयोगी लगा होगा, तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा।